है है वेलियो फ्रेंड्स welcome back to my channel friends क्या आप जानते हैं वैजिलीन हमारे खुब सुरिते को बढ़ाने के लिए कितना फाइदेवंद होते हैं बैसे तो वैजलीन को ड्राय स्किन को मैस्टुराइज करने के लिए इस्तिमाल की जाते है पर हमारे ब्यूटी को इनहांस करने के लिए वैसलीन के और भी कही सारे यूजेज भी है आज इस वीडियो में मैं आप लो को वैसलीन पेट्रोलियम जली के कुछ अमेजिंग यूजेज दिखाऊंगी तो चलिए शुरू करते हैं पर इसके पहले मेरे चानल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल आइकन को क्लिक करके नोटिफिकेशन को ओन कीजिए जिससे आप हमारे सभी फायतिमन वीडियो को सबसे पहले देख पाएंगे कैसे अंडर आई डाक सकल्स को रेडियूस कर सकते हैं इसके लिए थोड़ा सा वैजरीन लीजिए और इसमें थोड़ा सा लेमन जूस एड़ करके अच्छे से मिला लीजिए अब इसे अपने अंडराई एरिया पर ऐसे लगा लीजिए और एक घंटे के लिए रहने दीजिए और एक घंटे बाद एक कोटन के मदद से इसे पोच लीजिए और फिट थंडे पानी से धोलीजिए ऐसे 7 डेस तक कंटिन्यू करने से आपके डाक सकल्स पूरी तरह से रेमूव हो जाएगा नेक्स्ट है वैजलीन फॉर अंटी एजिन ट्रीटमेंट इसके लिए सबसे पहले 2 टीस्पून वैजलीन लीजिए और इसे डबल बॉलर प्रोसेस से मेल्ट कर लीजिए जब वैजलीन पूरी तरह से मेल्ट हो जाए तब इसमें 1 टीबल स्पून अलेवेडा जिल्ब और थोड़ा सा रोज वाटर एड़ करके अच्छे से मिक्स कर लीजिए अब रोज रात को सोने से पहले इसे अपने फेस पर जेंटली मसाज करते हुए अपलाई कर लीजिए और सो जाईए और सुबह अपने स्किन को धो लीजिए इससे आपके स्किन सौप्ट स्मूथ रिंकल फ्री और यूथफुल बनेगा नेक्स्ट है वैजलीन फॉर डाक स्पॉट ट्रीटमेंट स्किन से डाक स्पॉट और कही तरह के डाक को दूर करने के लिए एक बोल में वन टीस्पून वैजलीन लीजिए और फित थोड़ा सा दूद आड़ करके अच्छे से मिक्स कर लीजिए अब इसे अपने फेस पर अपलाई कीजिए और 20 मीट के लिए रहने दीजिए 20 मीनिट बाद एक कॉटन पैट से स्किन को पोच लीजिए और फिर पानी से धोलीजिए नेक्स्ट है वैजलीन फॉर हेर डामेज ट्रीट्मेंट ड्राई डाल डामेज हेर को स्तॉप्ट स्मूथ शाइनी और मैनेजेबल बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल में वन टेबल स्पून वैजलीन लीजिए और फिर इस में एक एग वाइट यानि कि अण्डे की सफेद भाग को एड करके अच्छे से मिला लीजिए अब इसे अपने पूरे हेर पर अपलाई कर लीजिए और 30 मीट के लिए रहने दीजिए 30 मीट बाद बाल्यों को हलका गरम पानी से धो कर शैंपू से वश कर लीजिए नेक्स्ट आइलाशिस और आइब्रोज को लंबे और घने बनाने के लिए वैजलीन के इस्तेमाल इसके लिए वन टेबल स्पून वैजलीन लेजिए और फिर इसमें हाप टेश्पून कास्ट रॉयल और वन विटावमिन ए कैप्सूल आट करके अच्छे से मिक्स कर लीजिए आप इसे एक कंटेनर में स्टोर करके सेवन डेज के लिए रख सकते हैं अब रोज रात को सोने से पहले एक मस्कारा ब्रश के मदद से इसे अपने आइब्रोज और आइलाशिस पर अपलाई करके सो जाईए ऐसे कंटिन्यू एक से दो हपते तक करने से आप देख पाएंगे आपके आइलाशिस और आइब्रोज काफी लंबे और घने हो गये हैं तो फ्रेंड्स ये थे वैजलीन के कुछ इजी ब्यूटी टीप्स इसे आप घर पर ट्राइ कीजिए और इसके बेनिफिट्स मेरे साथ जरू शेर कीजिए नीचे कॉमेंट बॉक्स में अगर आपको मेरे ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेर जरूर कीजिए और मेरे और वी अच्छे जे वीडियोस को देखने के लिए मेरे चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले मैं मिलतू आपसे अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक यार और बाबाई